हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस टाइप का क्रिएटिव Photo Editing सिखाऊंगा बिल्कुल इजी स्टेप्स में। एंड गाइस, उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइज़, आपको कुछ इस टाइप का पिक्चर को एडिट करने के लिए गाइज़ आपको जिस भी पिक्चर को एडिट करनी है सबसे पहले उसे आपको स्नैपसीड में शेयर कर लेनी है। सो जस्ट मैं यहाँ से ऑलरेडी अपने पिक्चर को स्नैपसीड में शेयर करके रखा है। एंड शेयर कर लेने के बाद गाइस सबसे पहले आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ से बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा। सो जस्ट आपको यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे जाना है। एंड नीचे जाने के बाद आपको यहाँ से विंटेज का आपको बटन दिखेगा। जस्ट आपको यहाँ से विंटेज वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से आपको वन टू थ्री फोर फाइव आपको यहाँ से बहुत सारा जो है यहाँ से इफेक्ट मिल जाएगा। सो जस्ट आपको यहाँ से सबसे लास्ट वाला जो है ट्वेल्थ नंबर जो है इफेक्ट को आपको सिलेक्ट करनी है एंड ऊपर नीचे आपको स्क्रॉल करनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं यहाँ से ब्राइटनेस जीरो रखना है एंड सैचुरेशन है इसे लगभग आपको पूरा हंड्रेड माइनस कर देनी है। एंड स्टाइल स्ट्रेंथ है इसे लगभग आप सब फिफ्टी के अराउंड रखिएगा। एंड उसके बाद विंटेज स्ट्रेंथ है इसे लगभग आपको थर्टी के राउंड रख लेनी है। एंड गाइज कुछ इतना कर लेने के बाद आपको नीचे से यहाँ से डन करनी है। एंड जैसे ही आप सब नीचे से डन कीजिएगा आप सब देख सकते हैं हमारा पूरा पिक्चर जो है ब्लैक एंड वाइट हो चुका है। सो गाइज उसके बाद जस्ट आपको यहाँ से फेस से जो है ये वाले इफेक्ट को आपको रिमूव करनी है। सो उसके लिए ऊपर में आपको ये वाला बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड यहाँ से व्यू एडिट्स पे आपको क्लिक करनी है। एंड विंटेज पे आपको क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको नीचे में यहाँ से इन्वर्ट का बटन दिखेगा, जस्ट आपको इन्वर्ट करनी है। एंड पिक्चर को यहाँ से जूम कर लेनी है। एंड जूम करने के बाद जस्ट आपको गाइज फेस पे कुछ इस टाइप से ये वाले जो है ब्रश को आपको अप्लाई करनी है। एंड जैसे ही आप सब यहाँ से फेस पे अप्लाई कीजिएगा आप सब देख सकते हैं हमारा यहाँ से पूरा इफेक्ट यहाँ से इरेज हो रहा है। सो आप सब ध्यान से एंड थोड़ा टाइम देके अच्छे से पूरे इफेक्ट को इरेज कर लीजिएगा। फिलहाल मैं टोटली आपको बताने के लिए कर रहा हूँ तो मेरा थोड़ा बहुत इधर उधर छूट जाएगा तो भी कोई बात नहीं, लेकिन आप सब एडिट कीजिएगा तो उस टाइम आप बहुत ही ध्यान से टाइम देके कर लीजिएगा। एंड हैंड वगैरह पे भी जो यहाँ से इफेक्ट आया हुआ है जस्ट उसे भी कुछ इस टाइप से करके एंड आपको जो है इरेज कर लेनी है। एंड गाइज आपको यहाँ से थोड़ा टाइम देके एंड थोड़ा जो है स्लो में करनी है ताकि अच्छा तरीके से यहाँ से रिमूव हो जाएगा। एंड हैंड से रिमूव करने के बाद गाइज जो यहाँ से पैर है इस इसे भी मैं जस्ट कुछ इस टाइप से जो है इरेज कर लेता हूँ। एंड बाकी जो पार्ट है उसे आपको ब्लैक एंड वाइट ही रहने देनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से नीचे से डन करनी है। सो उससे पहले मैं थोड़ा थोड़ा बहुत देख लेता हूँ कहाँ कहाँ थोड़ा बहुत हमारा छूटा है एंड उसे मैं फिर से यहाँ से रिकवर कर लेता हूँ।
एंड कुछ इतना कर लेने के बाद गाइस जस्ट आपको यहाँ से नीचे से डन कर लेनी है। एंड ऊपर से आपको यहाँ से बैक का बटन दिखेगा, जस्ट आपको बैक चले जाना है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज अभी आप सब देख सकते हैं हमारा पिक्चर जो है पूरी तरीके से यहाँ से ब्लैक एंड वाइट में एडिट हो चुका है। एंड उसके बाद गाइज आपको एक पीएनजी की ज़रूरत पड़ेगी, जस्ट उसे आप सब डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे आपको क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज फिर से आपको बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा। सो जस्ट आपको नीचे में यहाँ से डबल एक्सपोजर का आपको बटन मिल जाएगा, जस्ट आपको डबल एक्सपोजर पे आपको क्लिक करनी है। एंड नीचे में गाइज यहाँ से ऐड फोटो का बटन दिखेगा, जस्ट आपको ऐड फोटोज़ पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज जो भी पिक्चर जो भी पीएनजी को आपको ऐड करनी है, जस्ट आप सब यहाँ से अपने पीएनजी को ऐड कर लीजिएगा। सो जस्ट मैं यहाँ से अपने पीएनजी को ऐड कर लेता हूँ। एंड गाइज यहाँ से पीएनजी को ऐड कर लेने के बाद इसे आपको थोड़ा यहाँ से छोटा कर लेनी है, जूम कर लेनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से सेकंड वाले बटन पे क्लिक करके एंड इसका जो है ब्लेंडिंग मोड को लाइटन कर लेनी है। एंड लाइटन कर लेने के बाद एक बार आप सब यहाँ से इसको एडजस्ट कर लीजिएगा कहाँ पे आपको इसे रखना है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से नीचे में पेंसिल वाले आइकॉन पे आपको क्लिक करनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज ऊपर में आपको ये वाला बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड व्यू एडिट्स पे आपको क्लिक करनी है। एंड यहाँ से फिर से आपको डबल एक्सपोजर पे आपको क्लिक करके एंड यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज यहाँ से फिर से आपको यहाँ से इन्वर्ट करनी है। जस्ट मैं यहाँ से इन्वर्ट वाले बटन पे क्लिक करूँगा। एंड अभी आप सब देख सकते हैं ये वाला टेक्स्ट पीएनजी हमारे फेस पे भी आ चुका है। सो जस्ट जूम करके एंड यहाँ से जो है ये फर्स्ट वाले एरो को आपको जीरो कर लेनी है। एंड कुछ इस टाइप से आपको जो भी यहाँ से बॉडी पे आ रहा है उसे आपको कुछ इस टाइप से इरेज कर लेनी है। सो मैं यहाँ से कर लेता हूँ, आपको भी कुछ इस टाइप से एंड थोड़ा टाइम दे के अच्छे से कर लीजिएगा। एंड चलिए मैं यहाँ से अपना जो है इरेज कर लूँगा। एंड जल्दी जल्दी से मैं थोड़ा इरेज कर लेता हूँ। एंड गाइज इरेज कर लेने के बाद आप सब एक बार ध्यान से कर लीजिएगा। एंड इतना कर लेने के बाद जस्ट आपको यहाँ से नीचे से डन करनी है। एंड डन कर लेने के बाद गाइज ऊपर में आपको बैक का बटन दिखेगा, जस्ट आपको बैक वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज अगर आपको यहाँ से फेस में जो है कम ब्राइटनेस वगैरह लग रहा है या फेस को गोरा वगैरह करना है, सो उसके लिए आपको पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे आपको सिलेक्टिव टूल मिल जाएंगे, जस्ट आपको सिलेक्टिव टूल पे क्लिक करके एंड जस्ट यहाँ से दोनों यहाँ से आपको उंगली से आपको फेस को यहाँ से कुछ इस टाइप से सिलेक्ट करके एंड आप सब यहाँ से ब्राइटनेस वगैरह को इंक्रीज़ कर सकते हैं। जहाँ भी आपका कम ब्राइटनेस लग रहा आप सब यहाँ से ब्राइटनेस इंक्रीज़ करके फेस को गोरा कर सकते हैं। एंड गाइज़ कुछ इतना कर लेने के बाद गाइज़ आपको आपका यहाँ से पिक्चर पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। एंड जस्ट मैं यहाँ से सेव वाले बटन पे क्लिक करके अपने पिक्चर को गैलरी में सेव कर लेता हूँ। एंड गाइज़ आप सब कुछ इस टाइप से करके आप अपने पिक्चर को कुछ इस टाइप में एडिट कर सकते हैं। एंड गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप सब वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।